नमस्कार दोस्तों, astro AMIT चैनल में आपका स्वागत है। आजकल की पीढ़ी में liver से जुड़ी हुई समस्या में काफ़ी वृद्धि हो रही है। liver के सही प्रकार से काम नहीं करने से खाना पचाने की शक्ति भी कम हो जाती है, जिससे पोषक पदार्थ को सोखने या एब्जॉर्ब करने या फैट को डाइल्यूट करने और टॉक्सिक चीज़ों को ख़त्म करने में काफ़ी दिक्कत होती है। यह खुद एक बीमारी है जो दूसरी अन्य बीमारियों को भी जन्म देती है। liver के सेल्स और टिश्यूज़ में वसा जमने लगती है, जिससे वो बड़ा हो जाता है और भारी हो जाता है। इसे ही सामान्यतः fatty liver की समस्या कहते हैं। बहुत ज़्यादा ऑयली भोजन, रेगुलर एक्सरसाइज, योग आदि नहीं करने से ये समस्या उत्पन्न होती है। अधिक मात्रा में शराब पीना और मोटापा और डायबिटीज़, ये सब भी इसके कारण हैं। मोटापा और डायबिटीज़ तो इसके 90 परसेंट चांस होते हैं कि आपका fatty liver हो सकता है, परंतु ये समस्या दुबले पतले लोगों को भी हो सकती है। fatty liver समस्या का तुरंत इलाज नहीं हुआ तो ये एक बड़ी गंभीर बीमारी बन जाती है और इसका इलाज फिर असंभव भी हो सकता है। आज मैं इससे बचने और ठीक करने के लिए आपको कुछ प्रभावी आयुर्वेदिक उपचार बताऊंगा, जिससे कुछ ही दिनों में आप इस समस्या से मुक्ति पा सकते हैं। पहले तो खान पान को सुधारेंगे, जैसे साइट्रस फ्रूट्स जो होते हैं, जैसे नींबू, संतरे आदि का उपयोग ज़्यादा से ज़्यादा करना है। नींबू का रस, संतरे का रस, इसे खाली खाली पेट में लगातार 10 से 15 दिन अगर आप सुबह पीते हैं तो आपको तुरंत ही असर दिखने लग जाएगा। करेला, फैटी एसिड की समस्या में करेला और इसका रस बहुत ही असरदार होता है। आप रोज़ आधा से एक कप करेले का जूस ज़रूर पीजिए। टमाटर, टमाटर एक अद्भुत औषधि गुणों से युक्त फल है या सब्जी है, जिसका आपको कच्चा कच्चे ही रूप में उपयोग करना है। अर्थात इसे सीधे काट कर उसमें सेंधा नमक डाल के खाइए या टमाटर का रस रोज़ ज़रूर पीजिए। ऑयली खाना पूरी तरह से बंद करिए, पानी जितना ज़्यादा पी सकते हैं पीजिए और साबुत अनाज जैसे चना, मूंग, गेहूं आदि को भिंगाकर अंकुरित करके खाइए। पपीता, पपीता liver संबंधित बीमारियों के लिए सबसे सुरक्षित प्राकृतिक उपचार है। विशेषकर यह liver cirrhosis के लिए तो रामबाण औषधि का काम करता है। पपीते के रस में नींबू निचोड़कर अगर आप पीते हैं तो दो से तीन हफ्ते में ही आपको liver cirrhosis जैसी गंभीर समस्या से भी निजात मिल सकती है।
आपको आंवले का सेवन करना है या उसका जूस पी सकते हैं। पालक और गाजर का रस, पालक और गाजर के रस का मिश्रण अगर आप लेते हैं तो cirrhosis और liver की सारी समस्याओं के लिए ये एक अचूक औषधि का काम करती है। इसे दिन में एक बार ज़रूर लीजिए, 10-15 दिन में ही आपको असर दिखने लग जाएगा। तो आप आयुर्वेद के इन घरेलू नुस्खों को अपनाकर अपने liver से जुड़ी हुई समस्याओं को दूर कर सकते हैं और अपने liver को मजबूत कर सकते हैं। धन्यवाद।